नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. 30 सितंबर के शाम से Israel डिफेंस फोर्सेस लेबनान में ग्राउंड इन्वेजन करते हैं, जहां पे Israel के द्वारा ये कहा गया था कि वो लेबनान में उन सब एरियाज को टारगेट करेंगे जिन सब एरिया से Hezbollah ऑपरेट करता है। एक तारीख के मिडनाइट के आसपास से Iran डायरेक्टली अटैक करता है Israel पे और इस पूरे प्रोसेस में लगभग कुछ 200 के आसपास वो रॉकेट्स या मिसाइल्स दागता है। और ये पहली बार ऐसा हुआ जब Iran और Israel डायरेक्टली आपस में इतने हैवी एक्सचेंज ऑफ मिसाइल्स या रॉकेट्स किए। जहां तक बात किया जाए Israel और Iran के बीच में कॉन्फ्लिक्ट में, तो जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसके हिसाब से मेजॉरिटी ऑफ देश वो Israel को सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि Israel के पीछे यूएस खड़ा है। वहीं पे अब कुछ ऐसे देश भी सामने आना शुरू कर दिए हैं जो डायरेक्टली Israel के अगेंस्ट वो बोलना शुरू कर दिए। जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो कहते हैं कि Israel को वेपन्स भेजना बंद किया जाए। इसी बीच इसी महीने के 4 तारीख को, यानी कि जिस दिन फ्राइडे था उस दिन तेहरान Iran में अली खुमेनी अपने लोगों से इंटरेक्ट करते हैं और लगभग 40 मिनट के आसपास का भाषण देते हैं, जहां पे वो पिछले साल 7 अक्टूबर को हमास के द्वारा जो किया गया था उस एक्ट को वो सही बताते हैं और साथ में इन अ वे Israel को वो डायरेक्टली चैलेंज भी करते हैं कि किसी भी तरीके से अगर Israel Iran से लड़ने का प्रयास करेगा तो Israel का जो एग्जिस्टेंस है वही ख़त्म हो जाएगा या, या तो उसको ख़त्म कर दिया जाएगा Iran के द्वारा। ये स्टेटमेंट अपने आप में काफ़ी हार्श स्टेटमेंट है और लगभग 5 सालों के बाद अली खुमेनी इस तरीके से अपने लोगों से इंटरेक्ट करते हैं। इस बीच में अगर आप देखेंगे तो मल्टीपल ऐसे ओकेजन्स हुए जहां पे Israel बहुत ही टारगेटेड तरीके से अपने दुश्मनों को मारा। जब मैं जब मैं यहाँ दुश्मन कह रहा हूँ तो मैं किसी भी तरीके से Israel को सपोर्ट या अपोज नहीं कर रहा हूँ, बल्कि अगर आप Israel को अगर आप Israel के पॉइंट ऑफ व्यू से Iran को देखेंगे तो वो दुश्मन है और Iran के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप Israel को देखेंगे तो दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं, क्योंकि बहुत सारे लीडर्स, मिलिट्री कमांडर्स जो किसी भी तरीके से Iran से अटैच थे और जिसको Iran सपोर्ट करता था उसको Israel के द्वारा मारा गया। तो कहीं ना कहीं ये अली खुमेनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि वो लोगों से इंटरेक्ट करें और कुछ इसी तरीके का वो एग्रेसिव भाषण दे जिससे कि उनके लोगों को ये लगे कि किसी भी तरीके से Iran Israel से कमज़ोर नहीं है। और इससे एक कॉन्फिडेंस भी बूस्टअप होता है जब आपके देश के इतने हाई रैंकिंग लोग कह ले या इतने हाई या इतने हाई रैंकिंग जब पर्सन मीडिया को या अपने लोगों से जब वो मिलते हैं तो कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ मोटिवेशन भी उनके बीच में दौड़ना शुरू हो जाता है। जैसा कि मैंने अपने कुछ प्रीवियस वीडियोस में बताया है कि किसी भी तरीके से जो Iran का टेक्नोलॉजी है वो Israel के सामने स्टैंड नहीं करता है और Israel को अनकंडीशनल सपोर्ट मिला हुआ है यूएस का।
और उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे मिडिल ईस्ट में मुस्लिम कंट्रीज़ हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से Israel को सपोर्ट करते हैं। लेकिन कुछ ऐसा फिनोमिना देखने को मिला है कि इस बार Iran भी डायरेक्टली अटैक कर रहा, उसके बाद हौतीज़ भी रेड सी में जो कार्गो शिप है उसको भी अटैक कर रहे हैं और कहीं ना कहीं अभी कुछ रशिया की तरफ से भी कुछ कहा गया जहाँ पे रशिया भी लेबनान को सपोर्ट कर रहा। तो एक ऐसा मतलब माहौल बनता हुआ दिख रहा कि अगर किसी भी तरीके से अभी ये जो एस्केलेशन हो रहा उसको अगर ना रोका गया तो शायद ऐसा हो सकता है कि किसी भी तरीके से अगर एनर्जी सप्लाई के ऊपर अगर किसी भी तरीके से डिसरप्शन होता है तो ग्लोबल इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। तो जैसे ही जब ग्लोबल इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा तो चांसेस काफ़ी मैसिव होने के तो चांसेस काफ़ी हाई हो जाते हैं जहाँ से और भी देश इस पूरे वॉर में घुस जाएं। तो कहीं ना कहीं जो पूरा माहौल है वो पूरा माहौल बिगड़ने का डर बना रहेगा। अब क्योंकि यूएस में चुनाव है 5 नवंबर को और डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस दोनों एक दूसरे के ओपोनेंट हैं, तो जैसा ही कि नॉर्मली हर डेमोक्रेटिक कंट्री में देखा जाता है कि अगर सत्ता पक्ष कुछ कहते हैं तो जो उसके विपक्ष वाले होते हैं वो कंप्लीट तरीके से उसको अपोज करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप का एक बहुत ही अजीबोगरीब स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं, Israel को कहते हैं कि आप Iran के जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है उसके ऊपर आप अटैक करें और उसके बाद में देखा जाएगा। सो यहाँ पे जो समझने वाली बात है या जो ट्रंप के द्वारा कहा जा रहा कि जब एक तारीख को Iran ने इतना मैसिव जब मिसाइल्स दागे थे Israel के तरफ, तो उसके बाद जो बाइडन का भी कहना था कि Iran का जो ऑयल फैसिलिटीज़ और न्यूक्लियर साइट्स वगैरह है वहाँ पे अटैक किया जाए। क्योंकि माहौल अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है तो कहीं ना कहीं ऐसा मामला बनता हुआ दिख रहा कि अगर आप अगर कोई अगर किसी ने आपके ऊपर अटैक किया फिर आप काउंटर अटैक कर रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि ये वॉर एक कंप्लीट तरीके से काफ़ी और मैसिव या एक वर्ल्ड वॉर तरीके से ये क्रिएट हो जाए। तो कहीं ना कहीं जो बाइडन का जो सुर था दो दो तारीख या तीन तारीख के आसपास से, वो सुर को वो बदल लिए और किसी भी तरीके से इस मोमेंट पर वो Israel को अटैक करने के लिए मना कर रहे Iran के ऊपर। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं कि पहले Iran के साइट्स के ऊपर अटैक कर दिया जाए, यानी कि न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर अटैक कर दिया जाए और उसके बाद देखा जाए कि एग्जैक्टली क्या होता है। ये कंप्लीट तरीके से एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है और भले ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट Israel के तरफ उसको सपोर्ट करने के लिए दिया गया हो, लेकिन ये बात हम इंडियंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि अगर कल को किसी भी तरीके से ट्रंप हमारे बारे में कुछ पॉजिटिव या नेगेटिव कहते हैं तो उसको लेके हमें काफ़ी विचलित या काफ़ी खुश नहीं होना चाहिए। उसके बाद जैसे ही Israel डिफेंस फोर्सेस लेबनान में घुसते हैं, उनको ये उम्मीद था कि लेबनान में भी कुछ उसी तरीके से वो कब्जा कर पाएंगे जिस तरीके से वो गज़ा में किए थे। लेकिन यहाँ पे hezbollah काफ़ी तैयार बैठा हुआ था और हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि Israel के जो डिफेंस फोर्सेस है इनको काफ़ी नुकसान हुआ है। और बहुत मीडिया रिपोर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि लगभग 20 के आसपास Israel का F thirty five fighter jet plane plane को भी नुकसान पहुंचा है। हालांकि Israel इस नुकसान के बारे में अब तक जिक्र नहीं किया गया है। या लमसम अगर आप कुछ कुछ समझना चाहते हैं तो Israel अपने कैजुअल्टीज़ को या जो अपने नुकसान है उसको छुपा रहा। तो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि हम दोनों तरफ के न्यूज़ को जानें और समझें। लेकिन बहुत सालों से Israel दो चीज़ों के पीछे पड़ा हुआ है Iran के। एक तो किसी भी तरीके से Israel ये नहीं चाहता है कि Iran कभी भी एक न्यूक्लियर पावर देश बने, और उसके बाद किसी भी तरीके से Israel ये नहीं चाहता है कि Iran अपने देश का तेल बेच सके। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि ऐसा हो सकता है या ऐसा हम मान सकते हैं कि अंडर प्रेशर Israel Iran के ऊपर अभी अटैक नहीं करेगा, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा पॉसिबिलिटीज़ बनता हुआ दिख रहा कि आने वाले दिनों में वो डेफिनेटली Iran के जो ऑयल सप्लाईज वगैरह है या जो रिफाइनरीज वगैरह है उसको वो टारगेट करे और किसी भी तरीके से जो Iran का जो इकॉनमी है उसको वो कमज़ोर करे। और इसके बाद अगर बात किया जाए तो रिसेंट जिस तरीके से पेजर में और वॉकी टॉकी में ब्लास्ट हुए थे, इस ब्लास्ट के बारे में जो बहुत सारे एनालिस्ट हैं उनका ये मानना है कि इस ऑपरेशन के पहले Israel यूएस को इन्फॉर्म नहीं किया था या किसी भी तरीके से यूएस से परमिशन नहीं लिया था। और उसके बाद अगर बात किया जाए तो जिस तरीके से हसन नसरल्लाह को मारा जाता है, इस ऑपरेशन के पहले भी वो यूएस को नहीं बताया था। जो मीडिया रिपोर्ट्स कह रहे हैं उसके हिसाब से जब Israel डिफेंस फोर्सेस या इनके जो एयर फोर्स होते हैं वो जब ऑलरेडी ऑपरेशन के लिए निकल जाते हैं, उसके बाद यूएस को बताया जाता है कि हमारे जो एयर फोर्स है वो ऑन द वे हैं और वो जाके लेबनान में स्ट्राइक करने वाले हैं, क्योंकि इनके पास काफ़ी पुख्ता खबर था कि किस एरिया एग्जैक्टली में वहाँ पे नसरल्लाह छुपा हुआ है। तो जैसे ही ये सारी चीज़ों को देखने के बाद बहुत सारे एनालिस्ट कहते हैं कि किसी भी बात को आप एकदम पुख्ता तरीके से नहीं कह सकते हैं। सो आने वाले दिनों में देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा किस तरीके से Israel इस अटैक का वो बदला लेता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपके हमारे लिए ये है कि किसी भी तरीके से अगर इस ऑन गोइंग वॉर को ना रोका जाएगा तो चांसेस काफ़ी हाई दिख रहे हैं कि जो एनर्जी सप्लाई है, खास करके जो क्रूड ऑयल है, उसको काफ़ी इम्पैक्ट पहुंचेगा और उसको जैसे ही इम्पैक्ट पहुंचेगा वैसे ही जो ऑयल का प्राइस है वो काफ़ी ऊपर निकल जाएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.